कि अज़ो फ्रेंड्स गुड मॉर्निंग कैसे हो आप सब और फ्रेंड्स कैसा हो चल रहा है आपका काम आप मुझे मेसेज क्यों नहीं करते हो और मुझे लाइक्स भी नहीं करते हो और मेरे वीडियो को कमेंट्स मे creating क्या पिधी युड कई अउत्य वीडियो पसंद की अपको जमें या रहा है कि अ प्रीज कुसतों रिप्लाइच के जski कुस्तों कमेंट्स कि जी इसे मुझे पत्था तोचले कि आपको मेरे वीडियो में है लिजी अ है नहीं आ बहुत ही प्यारा था तो हमने सुचा चलो अपने स्रेंट के साथ वीडियो शेर किया जाए बहुत ही पुबसूरत मौसम था बहुत ही प्यारा हमने जा रहा था तो आप इसका मज़ा ले दिये अपने अपने शाम को शूट किया है फ्रेंड्स बहुत ही प्यारा लग रहा था संसेट के समय उफर आसमान तो हमने सोचा कि इसके वीडियो बना ले और आज आपके साथ और एक चीशेर कर रहे हैं फ्रेंड्स हमारे यहां भी कुछ दिनों पहले ही बोर हुआ है तो बोर होने से पहले कहा जाता है कि पहले देख लेना चाहिए कि पानी का स्तूरत कहां पर है घर में अगर आप बोर करा रहे हो तो अगर यह आपको पता रहे कि कहां पर पानी का स्तूरत है तो आसानी होता है आपको बूर कराने में क्योंकि आप इतने पैसे लगाते हो बूर कराने में और आपको पुचले कि यहां तो पानी ही नहीं है तो अपना नुक्सान होता है फ्रेंड्स तो यह तरीका हमें किसी ने बताया था कि आप नारियल ले लो हाथ में और उसे आप रखकर इस तरह से देखो तो जहां पर पानी होगा वहां पर नारियल आटोमेटिक स्टेंड हो जाता है तो हमारे हजबेंड ने यह करके देखा और रियल फ्रेंड्स जहां पर पानी था वहां पर आटोमेटिक यह देखिया नारियल कैसे खड़ा हो गया था और जहां पर थोड़ा सा किनारी किया नहीं हाथ तो नारियल वापस डाउन हो गया और जहां पर हम लोगों ने बूर कराया है वहां पर पानी इतना अच्छा निकला हमारे हां सभी ने कहा कि बहुत ही रेर होता है ऐसा कि इतने कम गहराई में पानी निकल जाता है और इतने अच्छे से पानी निकला कि सभी ने तारिफ किया हमारे हां बहुत ही कम गहराई मे पानी आ गया इसलिए हमने सुचा कि यह आप से शियर करें जैसे कि अगर आप में से किसी को कराना हो भूर तो आप इस तरह से देख सकते हैं कि ऐसे करके आप अपने यहां बूर करा सकते हैं तो यह तरीका अच्छा है फ्रेंड्स और यह हमारे यह मशीन लग रही है प्लंबर आये थे और उन्हें मशीन डाला अंदर मोटर डाल रहे है बहुत महनत लगी हमारे दोनों बेटे भी इसमें जुटे हुए हैं मोटर डालने में तो हमने इसका फुरा वीडियो शूट कर लिया था हमने सोचा कि चलो आपके साथ भी इस वीडियो को शेयर करते हैं यह हमारे यह प्लंबर आये थे और उन्हें मोटर डाला कुछ दिन तो फ्रेंड्स पानी गंदा ही आता है हर किसी के साथ होता ऐसा हर किसी के यह बोर में शुरुवात में गंदा पानी ही आता है और हमारे हाँ तो तीन चार दिन तक करीब गंदा पानी आया फिर उसके बाद बिल्कुल साफ पानी आने लगा महनत बहत लगी थी इस को फिट करने में इनको प्लंबर अकेले ही पूरा किया था इन्होंने और यह हो गया यहां तो तुरसी जी के हम लोगों ने पुरिंदावन रखा है और यह हमारे हस्बेन ने पूजा किया था तो हमने उसकी भी क्लिप डाल दिया है जब मशीन लगी थी तो हमारे हस्बेन ने फूजा किया था और चलिए आपको कुछ बना कर शेयर किया जाए आपके साथ तो हम बना रहे हैं पूहा जो कि हमारे बाला घाट का फेमस नास्ता है तो देखिए हलांकि पूहा तो हर कोई बनाता है फ्रेंड्स आइनो बट हमने सुचा कि चलो आपको साथ वीडियो शेयर करते हैं तो हमने पहले मुझफली को तल लिया हम मुझफली उपर से ही डालते हैं फ्रेंड्स हम उसी में मैश नहीं करते हैं अगर आप वह हमें ही डाल दो तो गिला गिला सा हो जाता वो बिलकुल ही अच्छा न इकाल लो और फिर उपर से डालो तो वह क्रिस्पी लगते हैं मुझफली फिर हमने इसमें राई एड़ किया उसी तेल में जिसमें हमने मुझफली तला था फिर जीरा डाला जीरा हलका सब ब्राउन हो जाए तो फिर हम उसमें मिठी नीम डालेंगा के बाद मिठी नीम डाले के बाद हम इसमें प्याद डालेंगे स्था ञाल मीर्च डालेंगे लंभी लंभी हरी मिर्च सब्साइब थाड़ी मिल्च हमने लंबी इस ले रखा है क्योंकि हमारे हम बच्चे भी है तो उनको जादा स्पैसी ने पसंद है और यह हमने बॉयल आलू यूज किया है उसका अलगी फ्लेवर आता है फ्रेंड्स कच्छी आलू से जादा बैस्ट बॉयल आलू का बहुत अच्छा लगत है और इसको जादा आपको फ्राई भी नहीं करना रहता है हलके से फ्राई करो और बना लू अब से मसाले डाले हमने हल्ली डाला धन्या पादर डाला थोड़ी सिमित्र डाला नमक हमने सुरू में ही थोड़ा सा डाल लिया था धन्या पादर डाला धन्या हरी धन्या डाला हमने इतने में आलू फ्राई हो जाते हैं अब हमने पोहा डाल दिया पोहा में ही हमने थोड़ा सा नमक और शक्कर एड़ किया है थोड़ा सा टेस्टी लगता है पोहा अब उसमें हलका शक्कर डाल दो और इसे अच्छी तरह से मिला लेना है पोहे को अभी एक और चीज़ एड़ करना है फ्रेंड्स जो बिलकुल लास्ट में हम एड़ करते हैं जब पोहा कम्प्लिट बन जाता है उसके बाद हम उस चीज़ को एड़ करते हैं जी हां फ्रेंड्स नीबू की बात हम कर रहे हैं नीबू से पोही का टेस्ट डूबना हो जाता है अगर आप उसे लास्ट में एड़ करो तो अगर आप पहले डालोगे तो वह एक कड़वा पनाएगा इसलिए आप कभी भी बनाओ पोहे तो लास्ट में जरूर आप तो धनियात डला है पोह में मिठी निम भी डला है तो उसकी खुष्बू तो आती ही है इसमें तो आप आप इस तरह से इसे पूरी तरह मिला लेना है आपको नीबू को रस को हमने आधा हम आधा नीबू यूज़ करते हैं और हमारे हाँ चार ही लोग पसंद करते हैं खाना हमारा चोटा बेटा नहीं खाता है तो हमने पोहा बना लिया है और उससे हमने इस तरह से डेकोरेट किया है तो फ्रेंड्स आई होप आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा आप मुझे लाइक कीजिए कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मुझे इसाद तरह दिए प्रेंट ज़्य होगाए तन्यूभ भै वाली ओन लोली को सब्सक्राइब के बाल प्रूंगरेहान तो शेर चेकर चैनल मुझे मेरे इस वरा hownd लिया कâte बेला कर्क्कोर फेंड्स वरस पिर प्रूप पाल इसादा दो दिस्या है अखकर सुरित झाए ह chwcar nett i